हमारे ब्रह्मांड में सुपर नेचुरल बहुत सारी स्पिरिट विद्यमान है, जो तरह तरह से जातकों की मदद करती है, उनकी हेल्प करती है। आपने देखा होगा कि अगर कोई देवी देवता हमारी बात नहीं सुन रहा है तो उनके जो वाहन होते हैं, वो मोर के रूप में हो या चूहे के रूप में हो या किसी अन्य रूप में हो, वो हमारी बातें सुनते हैं। हमारे शास्त्रों में ऐसा विधान है कि उनके कान में कोई भी बात कह दी जाए तो वो पूरी करते हैं। इसमें नंदी भी प्रमुख हैं। नंदी के कान में कुछ बोल दो या चूहे के कान में कुछ बोल दो तो उस देवी देवता को समर्पित होते हैं वो लोग, वो जीव जो हमारी मुराद पूरी करते हैं चुटकियों में। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी देवी देवता बात बिल्कुल भी नहीं सुन रहे हैं तो मेरी सजेशन आपको ये है कि एनिमल स्पिरिट को कॉल करिए। एनिमल स्पिरिट वो होती है जो जानवरों की आत्मा उसको कह सकते हैं और जानवरों की आत्मा भी सुपर नेचुरल पावर से युक्त होती है। ऐसा आप देखते हैं ना कि प्रकृति में कोई अप्राकृतिक विपदा आने वाली होती है तो पशु पक्षी पहले भांप लेते हैं, चिड़िया चहचहा कर अपना आशियाना बना लेती है, घोंसला बना लेती है। और आपने देखा होगा कि ऐसे मनुष्य भी पीछे नहीं रहते जो अपना स्थान परिवर्तन कर लेते हैं। लेकिन आपने ऐसे एनिमल्स को भी देखा होगा जो भौंक ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगते हैं, चिंघाड़ने लगते हैं और प्राकृतिक विपदा का संकेत देते हैं, जो भूकंप के रूप में भी हो सकता है, सुनामी के रूप में भी हो सकता है या युद्ध की घोषणा के संबंध में भी हो सकता है। अनेक प्राकृतिक विपदाएँ या अप्राकृतिक विपदाएँ का सामना करने में हम मनुष्य कई बार समर्थ नहीं होते। हम तो इतने भी समर्थ नहीं होते कि अपने इमोशंस को कंट्रोल कर सकें। तो इमोशंस को कंट्रोल करने के लिए या हेल्प मांगने के लिए एनिमल स्पिरिट बहुत कारगर होती है और एनिमल स्पिरिट के बारे में आपने शायद नहीं सुना होगा। तो एनिमल स्पिरिट जो होती है वो आपकी हेल्प कर सकती है। वॉल्फ एक मैजिकल वर्ड है और वॉल्फ मैजिक भी काम में लिया जाता है और इसको आप इंटरनेट पर सर्च भी कर सकते हैं। एनिमल स्पिरिट के नाम से सर्च करिए, जो जो स्पिरिट होंगी एनिमल एनिमल के रूप में वो आपके सामने आ जाएँगी। और उनकी चैंटिंग का भी एक तरीका होता है। इसमें मकड़ियाँ भी हैं, मगरमच्छ भी हैं, आउल भी है, हंस भी है और वॉल्फ भी है, बटरफ्लाई भी है। ऐसे क्रिएचर प्रकृति ने चुने हैं जो हमारी रक्षा करने में सक्षम हैं और उनको ये पावर प्रकृति माँ ने स्वयं ही दी है। उनके पास ऐसी शक्ति छुपी हुई होती है जो किसी के सामने वो व्यक्त नहीं करते, लेकिन हर किसी की हेल्प कर सकते हैं और उसमें समर सामर्थ्य उनको प्रकृति माँ ने दी हुई होती है, तो वो हमारे स्पिरिट गाइड बन सकते हैं।
स्पिरिट गाइड उनको बोलते हैं जो आपको गाइड करते हैं कि पर्टिकुलर उस सिचुएशन के अंदर आपको क्या निर्णय लेना चाहिए। और उनके जो गाइडेंस होती है हमेशा सक्सेस होती है। अगर आप उनको अपने हृदय के द्वार खोल कर उनको दस्तक देने पर विवश करते हैं या आप उनके उनके द्वारा चमत्कारों को न्योता देते हैं तो आपको इतना फ़ायदा होता है जितना आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। पैसे के क्षेत्र में क्या, व्यापार के क्षेत्र में क्या, नौकरी के क्षेत्र में क्या, रिलेशनशिप के क्षेत्र में क्या, हर क्षेत्र में ये एनिमल स्पिरिट काम करती है। एनिमल स्पिरिट बहुत कारगर होती है और उनको कॉल करने का एक तरीका होता है, प्रे होती है। और प्रे भी मैं आपको वॉल्फ की तो बता चुकी हूँ, फुल मून मेडिटेशन आपको करने के लिए मैं बता चुकी हूँ। वॉल्फ को काम कॉल करना होता है और होता है और वॉल्फ आपका काम करने में फुर्ती दिखाते हैं और आपको तुरंत आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाता है। तो आप एक काम कर सकते हैं, आप पता कर सकते हैं कि कौन सी एनिमल स्पिरिट आपकी फॉलो मतलब भला चाहने वाली है और कौन सी स्पिरिट से आपको फ़ायदा हो सकता है। इसका प्रोसीजर भी आप जान सकते हैं। तो बस आपको कॉल करना होता है एनिमल स्पिरिट और आपके सामने आ जाते हैं उनके सारे पहलू। तो आप इंटरनेट पर जाके सर्च कीजिए एनिमल स्पिरिट के नाम से, आपको उनके सारे प्रकार डिस्क्राइब होने लग जाएँगे और उनको हील हीलिंग प्रोसीजर आप जान जान पाएँगे और आपको वो तरीके समझ में आएँगे जिसके ज़रिए आप उनसे मदद ले सकते हैं। तो एनिमल स्पिरिट को कॉल करिए और एनिमल्स को मौका दीजिए अपने ज़िंदगी में खुशहाली भरने का। इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा और इससे आपकी तरक्की कई गुना ज़्यादा होने लगेगी। कई लोग उलाहना देते हैं ना भगवानों को कि हे भगवान, आप तो कलयुग के भगवान होके रह गए हो। अर्थात आप किसी भी व्यक्ति की मदद नहीं करते हैं जो आपका जितना बड़ा भक्त होता है उसी की परीक्षा आप लेते हैं कलयुग में। ऐसा सही भी है, लेकिन ऐसा हम इस, इसको ऐसा नहीं बोल सकते, भगवान को ब्लेम नहीं लगा सकते। और भगवान को ब्लेम इसलिए नहीं लगा सकते कि भगवान हर किसी की मदद करना चाहता है और ब्रह्म मुहूर्त ऐसा ही समय होता है जब आप किसी भी देवदूत को कॉल करते हैं, किसी भी यूनिवर्स की शक्ति को कॉल करते हैं, तो वो आपकी मदद को तत्पर होती है। हम उनको बुलाने की प्रक्रिया नहीं समझ पाते, इसीलिए ऐसा कहते हैं। हर भगवान आपकी रक्षा कर सकता है, हर भगवान आपको संतुष्ट कर सकता है और हर हर भगवान आपकी बिगड़ी बना सकता है। उनको कितना प्यार से, कितना ईमानदारी से, कितना अंतर मन से आप कॉलिंग करते हैं, उस पर डिपेंड करता है। भगवान का मेडिटेशन भी किया जा सकता है। श्री कृष्ण का मेडिटेशन करिए, राम जी का मेडिटेशन करिए या अन्य भगवानों का मेडिटेशन करिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। उसका, उनका जो स्वरूप होता है उसको विजुअलाइज करिए, उनका कैसा कैसा स्वरूप है और वो किन किन अर्थों में आपका मदद कर, करने कर सकते हैं, ऐसा आप कॉल करिए तो आपको अपने भगवान भी मदद के लिए तत्पर दिखे, दिखने लगेंगे। लेकिन एनिमल स्पिरिट जो होता है वेस्टर्न कंट्रीज़ का कॉन्सेप्ट है और उसको आप रियलाइज़ करेंगे अपने जीवन में अगर आप उनको कॉल करेंगे। एनिमल स्पिरिट बहुत तत्परता से आपकी हेल्प को आतुर आतुर होती है और जब जब आप बुलाते हैं वो आस आने में सक्षम होती है और कोई भी प्रॉब्लम उनसे छुपी हुई नहीं है आपकी। जो भी प्रॉब्लम आप उनसे सॉल्यूशन के रूप में मांगेंगे वो आपकी हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। पैसे से जुड़ी हुई समस्या या रिश्तेदारी से जुड़ी हुई समस्या, हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन उनके पास होता है। एनिमल स्पिरिट बहुत तरह की होती है, उनको डिस्क्राइब करना संभव नहीं है। जो दो चार पाँच थे तो मैंने आपको बता दिए। तो एनिमल स्पिरिट को कॉल करिए और आप उनकी मदद लीजिए, आपके हर काम बनने लगेंगे और आपकी हर बिगड़ी बनेगी। तो आज का वीडियो आपके लिए नॉलेजेबल रहा होगा और अच्छी अच्छी लगी हो जानकारी तो इसको लाइक करना और आप शेयर भी करना और कमेंट सेक्शन में आके मुझे बताना कि इस जानकारी से आपको कितना लाभ मिला।